हेलो बच्चा लोग, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका बायो टीचर pj sir. तो बायो की इस जर्नी में बच्चों अपन आखिरी पड़ाव तक पहुंच चुके हैं। तो ये अपना सेकेंड लास्ट चैप्टर होने वाला है जिसका नाम है आर एनवायरनमेंट। इसके बाद एक लास्ट चैप्टर जो अपन डिस्कस करेंगे वो है मैनेजमेंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज। तो जो चैप्टर है आर एनवायरनमेंट एक बहुत ही अहम भूमिका निभाता है आपके Boards के एग्जाम में, और साथ ही साथ में कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी फूड चेन, फूड वेब वगैरह से काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों की जैसा आप देख रहे हैं ये जो है एक इंसान का हाथ है जिसने इस धरती को पकड़ रखा है। तो ऐसा नहीं है कि इंसान जो है वो धरती को ऐसा हाथ से उठा सकते हैं। ये इमेज ये डिपिक्ट कर रही है कि धरती का जो नेचुरल इकोसिस्टम है या फिर धरती के जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो अपने हाथ में है। ये अपन पे डिपेंड करता है अपन उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं और कैसे उसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट कर सकते हैं, सस्टेनेबल यूज़ कर सकते हैं। <clears throat> अब आज आप देख रहे हो अपने जो कई सारी कंट्रीज हैं वो कार्बन फुटप्रिंट को कम करने की बात कर रही हैं। कार्बन फुटप्रिंट कम करने का मतलब है कि जो, अ, ग्रीन हाउस गैसेज हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह, इसकी जो परसेंटेज है, अमाउंट, उसको कम करना। जैसे जापान हो गया, ठीक है, इंडिया भी इस चीज़ में भागीदारी कर रही है। अब देखिए इंडिया जो है इलेक्ट्रिक गाड़ियों पे काफ़ी जोर दे रही है, जो अपने मोदी जी हैं वो भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे काफ़ी जोर दे रहे हैं। B S four, B S six क्यों आ रहा है? ताकि जो एमिशंस हैं, एमिशंस यानी जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो कम से कम अपनी गाड़ियों से निकलें। तो ये पूरा का पूरा इंसान पे ही डिपेंड करता है कि हमें अपनी अर्थ को कैसे संभालना है, कैसे डेवलप करना है और किस तरीके से यूटिलाइज करना है कि ताकि हमारे साथ साथ जो आने वाली पीढ़ी है उसके लिए भी जो अर्थ है वो सस्टेनेबल रहे, रहने लायक रहे और सारे रिसोर्सेज जो हैं वो ऑप्टिमम अमाउंट में, अ, अवेलेबल रहें। तो चलिए बच्चों आगे बढ़ते, सार मैंने आपको पूरा समझा दिया। इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं अपन, बेसिकली नेचुरल रिसोर्सेज को डिस्कस करने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। अब एनवायरनमेंट क्या होता है? The environment includes our physical surroundings, जैसे एयर हो गई, वाटर बॉडी हो गई, सॉइल हो गई और साथ ही साथ में ऑर्गेनिज्म भी हो गए। एनवायरनमेंट मतलब जो कुछ भी आपको सराउंड कर रहा है। सराउंड में अगर मैं रूम की बात करूँ उसमें कैमरा है, टीवी है, ठीक है, कारपेट है, अ, बेसिकली लैपटॉप है, मशीन्स है, माइक है और साथ ही साथ में बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, एयर है, गैसेज हैं। तो ये सब क्या है, ये मुझे सराउंड कर रखा है, तो इन्हें अपन क्या बोलते हैं, एनवायरनमेंट। The things और the substances which surround us is known as और, और are a part of environment. तो इसमें बच्चों लिविंग के साथ नॉन लिविंग दोनों ही चीजें आ जाती है। तो लिख सकते हो आप बायोटिक एंड एबायोटिक, ये दोनों ही चीजें अपने जो एनवायरनमेंट है उसको कॉन्स्टिट्यूट करती हैं और दोनों में ही आपस में इंटरेक्शन प्यारे बच्चों चलता रहता है। तो constituents of the environment are dependent on each other, ये एक दूसरे पे निर्भर होते हैं, एक दूसरे पे डिपेंडेंट ये होते हैं। तो इस चीज को भी आप हाईलाइट कर लेना। The uncontrolled activities of human beings, देखिए अब अनकंट्रोल्ड का मतलब इसको आप समझिए ऐसे, अनकंट्रोल्ड एक्टिविटी में एक पॉपुलेशन भी आ सकती है। अब इस चीज़ को समझिए, आप जब पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, देखिए तो नेचुरल टेंडेंसी बढ़ती ही जाएगी, तो जो पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है day by day day by day, तो अर्थ के जो रिसोर्सेज हैं वो तो लिमिटेड है ना। जो कोल है वो लिमिटेड है, पेट्रोलियम है लिमिटेड है, स्पेस लिमिटेड है, आप समझ रहे हैं बात को, लेकिन पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है तो जो रिसोर्सेज का जो स्टॉक है वो ज़्यादा तेज़ी से जो है खर्च हो रहा है, ज़्यादा तेज़ी से यूटिलाइजेशन में वो आ रहा है। और कुछ समय बाद ऐसा होगा कि रिसोर्सेज को लेकर लड़ाई होगी, पानी को लेकर लड़ाई होगी, इलेक्ट्रिसिटी को लेकर लड़ाई होगी। आप समझ रहे हैं बात को? ये मैं कुछ एग्जाम्पल दे रहा हूँ, उदाहरण दे रहा हूँ फ्यूचर के ऐसा हो सकता है कि पानी को लेके भी युद्ध छिड़ जाए कंट्रीज के बीच में। तो क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड हैं तो ह्यूमन बींग्स को अपनी एक्टिविटीज़ पे कंट्रोल करना पड़ेगा, उन्हें सावधानी पूर्वक यूज़ करना पड़ेगा, वरना अंत नज़दीक ही है प्यारे बच्चों। अब अनकंट्रोल्ड एक्टिविटीज़ में काफ़ी सारी चीज़ें बच्चों आ जाती हैं, जैसे मैं आपको बताऊं, अब डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन का मतलब होता है cutting of trees on large scale. आप चाहो तो लिख सकते हैं डिफॉरेस्टेशन का मतलब होता है cutting of trees on large scale. तो अब ह्यूमन बीइंग जो है बच्चे वो ट्रीज को कट करते जा रहे हैं, और इस कटिंग से क्या होता है बच्चों, जो एयर का बैलेंस है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का वो डिस्टर्ब हो रहा है। भाई अगर आपने जिस काम के लिए पेड़ काटे उतने ही पेड़ आपने लगा दिए तो कोई दिक्कत नहीं है, सूनर और लेटर वो बैलेंस है क्रिएट हो जाएगा वापस से। लेकिन आप पेड़ों को काटे जा रहे हो उसके एवज में कुछ भी आप प्लांट नहीं करते तो बैलेंस क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड तो प्रोड्यूस होती रहेगी रेस्पिरेशन की वजह से, लेकिन उस कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करके ऑक्सीजन बनाने वाला कोई भी अवेलेबल नहीं होगा। तो उस केस में क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी। और आपको पता है ग्लोबल वार्मिंग के कितने सारे बैड इफेक्ट्स होते हैं, इल इफेक्ट्स होते हैं, ये सब अपन पढ़ चुके हैं और सिक्स क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हैं, साइंस में भी पढ़ रहे हैं अपन और एसएसटी में भी पढ़ रहे हैं ग्लोबलाइज या ग्लोबल वार्मिंग के काफ़ी सारे साइड इफेक्ट्स। और ये तो एक डिफॉरेस्टेशन की बात करी, ऐसी कई सारी चीज़ें, माइनिंग हो गई, अनकंट्रोल्ड माइनिंग हो गई, फिशिंग हो गई, हंटिंग हो गई। एक चीज़ मैं बताऊँ, इलीगल हंटिंग को बच्चों पोचिंग बोलते हैं। पोचिंग का मतलब होता है यहाँ पर इलीगल हंटिंग। तो अब आजकल आप देखिए टाइगर की जो पॉपुलेशन थी डाउन हो गई, राइनोसेरस की जो पॉपुलेशन थी डाउन हो गई, क्यों? क्योंकि इलीगल हंटिंग चल रही है। वही जरूरत से ज़्यादा लालच में इंसान क्या करता है, इम्बैलेंस क्रिएट करता है, डैमेज करता है। तो इस चीज़ को अपन को कंट्रोल करना है, वरना इम्बैलेंस आपको पता है गाड़ी के अंदर दो टायर हैं, अगर एक टायर हटा देंगे तो भी गाड़ी नहीं चल पाएगी, या फिर एक टायर पंचर हो जाएगा तो भी गाड़ी ठीक से नहीं चल पाएगी। तो कोई सी भी गाड़ी हो, चाहे वो अपनी टू व्हीलर हो या फिर इस दुनिया की गाड़ी हो, बैलेंस होना बहुत ही ज़रूरी है, वरना गाड़ियाँ पलट जाती हैं। और ह्यूमन बींग्स क्या कर रहे हैं, अपनी अनकंट्रोल्ड एक्टिविटी से इस बैलेंस को डिस्टर्ब कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब biodegradable and non biodegradable waste. देखिए अगर मैं इसको आपको इमेज से ऑब्जर्व करवाऊँ, फ्रूट के छिलके, इसको फ्रूट पील बोलते थे कि मोस्टली यहाँ पे आपकी ये आपकी, अ, बेसिकली मुझे दिख रहा है ये, ये ब्रोकली सी लग रही है कुछ, नहीं ब्रोकली तो नहीं है ये, कुछ मेरे ख्याल से चाइनीज़ कैबेज है।
ठीक है, ये आपकी नारंगी की पील से छिलके हैं, ये आपके गाजर के छिलके हैं, ये पत्ता गोभी है और ये प्याज सा मुझे दिख रहा है। अगर मैं यहाँ पर आऊँ तो सब कुछ प्लास्टिक दिख रहा है। तो इमेज से बच्चों आपके माइंड में क्लिक कर जाना चाहिए यार कि कहीं ना कहीं जो लिविंग थिंग से चीज़ आ रही है वो बायोडिग्रेडेबल में होगी और जो नॉन लिविंग चीज़ें हैं वो नॉन बायोडिग्रेडेबल हमें इमेज देख के सर समझ में आ रहा है। तो चिंटू बता दें बच्चों को क्या नहीं सही समझ में आ रहा है गलत सर? बच्चों को सब कुछ सही समझ में आ रहा है। तो चिंटू ने आपकी बात को सही साबित कर दिया। तो जो चीज़ें अपन को प्लांट और एनिमल से ऑब्टेन होती हैं इन जनरल उन्हें बायोडिग्रेडेबल बोलते हैं, और जो कि मैन मेड होती हैं जैसे ग्लास, कुछ मेटल्स के आर्टिकल्स, प्लास्टिक वगैरह, सब क्या होते हैं केमिकल्स नॉन बायोडिग्रेडेबल। तो चलिए अब इनके डेफिनेशन को अपन वन बाय वन समझेंगे सिंप्लीफाइड मैनर में। बायोडिग्रेडेबल, अब देखिए शब्द से अपन पता लगाते हैं बायो का मतलब होता है लिविंग और डिग्रेडेबल का मतलब होता है ब्रेकडाउन। वो वेस्ट मटेरियल जिनको लिविंग ऑर्गेनिज्म, जिन्हें अपन सैप्रोट्रॉफ भी बोलते हैं, डिकम्पोजर भी बोलते हैं, इनका बहुत ही बेहतरीन एग्जांपल है बैक्टीरिया एंड फंजाई। वो अगर इनको ब्रेक कर देते हैं in gradually over a period of time, उन्हें बोलते हैं बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस। यानी वो सब्सटेंसेस जिनको bacteria and fungi break down कर देते हैं अपने एक्शन से, उन्हें बोला जाता है बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस। देखिए those waste material which can be broken down to non poisonous या नॉन नॉन हार्मफुल वे में कन्वर्ट हो जाते हैं in nature in due course of time by the action of microorganism like bacteria and fungi. इस बैक्टीरिया एंड फंजाई को बच्चों सैप्रोट्रॉफ भी बोला जाता है। These are called saprotrophs. तो जो सैप्रोट्रॉफ्स होते हैं प्यारे बच्चों, इन्हें डिकम्पोजर के नाम से भी जाना जाता है। और यही सैप्रोट्रॉफ या फिर जो डिकम्पोजर होते हैं ये बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को ब्रेक डाउन करने की क्षमता रखते हैं। ये अपने एक्शन में स्पेसिफिक होते हैं। जो भी डिकम्पोजर होते हैं या सैप्रोट्रॉफ होते हैं, जिनका एग्जाम्पल है bacteria and fungi, they are specific in their action. Specific in their action होने से मतलब है कि ये उस चीज़ को ब्रेक डाउन करने की क्षमता रखते हैं। तो जो भी चीज़ बायोडिग्रेडेबल, जो जिस चीज़ को भी ब्रेक डाउन कर देते हैं उसे बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस बोल देते हैं। तो आमतौर आमतौर पे जो भी चीज़ें प्लांट और एनिमल से अपन को ऑब्टेन होते हैं उन्हें अपन बायोडिग्रेडेबल बोलते हैं। जैसे एनिमल बोन्स, लेदर, वूल, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं या तो प्लांट से आ रही है फिर एनिमल से आ रही है। अगर मैं बात करूँ एनिमल बोन्स की, एनिमल से आ रही है, लेदर एनिमल से आ रहा है, वूल भी एक तरीके से एनिमल से आ रहा है। यहाँ पर आप चाहो तो लिख दो फ्रूट पील्स, फ्रूट के छिलके, फ्रूट पील का मतलब फ्रूट के छिलके, लेफ्ट ओवर फूड, ये सारे अपन को प्लांट और एनिमल से मिल रहे हैं और इनको जो आपके डिकम्पोजर होते हैं वो ब्रेक डाउन कर देते हैं इनटू नॉन पॉइजनस सब्सटेंसेस। इन्हें बोलते हैं अपन बायोडिग्रेडेबल। देखिए मैंने आपको समझाया था क्योंकि इनकी प्रॉपर्टी होती है being specific in their action.
Being specific in their action, क्योंकि स्पेसिफिक होते हैं अपने एक्शन में, तो वेस्ट मटेरियल को ब्रेक डाउन करने की क्षमता रखते हैं। जिनको उन्होंने ब्रेक डाउन कर दिया वो बायोडिग्रेडेबल की श्रेणी में आ गए, जिनको नहीं करा वो नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट की शा-, श्रेणी के अंदर आ जाते हैं। Those waste material which can not, बस पूरी डेफिनेशन में कैन नॉट लगा दो, which cannot be broken down to non-poisonous substances in nature in due course of time by the action of microorganisms like bacteria and fungi are called non-bio, are called non-biodegradable waste. इनको बोलते हैं बच्चों नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। आइए बच्चों बात समझ में। तो जिस माइक्रो ऑर्गेन, तो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे बैक्टीरिया एंड फंजाई जो ब्रेक डाउन नहीं कर पाते जिन चीज़ों को into non poisonous substances and simpler form, उन्हें बोलते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। अब जो अब इसमें, अम, आमतौर पे मैन मेड चीज़ें आती है, जैसे आपका केमिकल हो गया DDT, dichloro diphenyl trichloro ethane, learn कर लीजिए, कई बार फुल फॉर्म आ जाता है। Dichloro diphenyl trichloro ethane, D से डाइक्लोरो, डी से डाइफिनाइल, टी से trichloro ethane, dichloro diphenyl trichloro ethane, dichloro diphenyl trichloro ethane, dichloro diphenyl trichloro ethane. तो बेसिकली जो डीडीटी है वो एक तरीके से केमिकल है जिनका यूज़ अब बंद हो गया। पेस्टिसाइड था बेसिकली, पेस्टिसाइड यानी ऐसा सिंपल, अ, वर्ड्स में मैं आपको समझाऊं तो कीड़े मकोड़े को भगाने वाला पाउडर था जिसको अपन पेड़ों में छिड़कते थे, खेतों में छिड़कते थे। तो क्योंकि ये नॉन बायोडिग्रेडेबल था तो पेड़ों के अंदर चला जाता था, फिर इंसान इसको खाता था तो इंसान के अंदर भी चला जाता था। तो ये बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन कॉज करता था। मैं आगे समझाऊंगा बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन क्या होता है। प्लास्टिक हो गए, सिंथेटिक फाइबर हो गया, ग्लास, मेटल, ये सब क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल हैं, क्योंकि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो इन्हें ब्रेक डाउन नहीं कर पाते, इसलिए बोलते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस। आमतौर पे कैसे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, जो भी प्लांट और एनिमल से ऑब्टेन होता है वो सभी आमतौर पे अपन बायोडिग्रेडेबल में रखते हैं, और जो मैन मेड होता है उसे अपन नॉन बायोडिग्रेडेबल में रखते हैं। जैसे डीडीटी हो गया, प्लास्टिक हो गया, synthetic fibre, glass, metal articles etcetera. तो सारे क्या होते हैं, नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस की कैटेगरी में आते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब इकोसिस्टम, अब अगर अपन इस इमेज को देखें तो आपको पता पड़ेगा यार यहाँ पे रॉक्स हैं, वाटर है, टर्टल, टर्टल है, ठीक है, फिशेज हैं, और कुछ, अ, ग्रीन वाटर प्लांट्स भी मुझे इसके अंदर दिख रहे हैं आसपास में। देखिए पीछे देखोगे तो ग्रीन ग्रीन आपको एक्वेटिक प्लांट्स भी दिख जाएंगे। तो कहीं ना कहीं pj sir ने इस इकोसिस्टम के अंदर प्लांट्स, एनिमल्स और रॉक्स को डाल रखा है, यानी कहीं ना कहीं लिविंग और नॉन लिविंग थिंग का यहाँ पे फंडा होने वाला है। तो वही चीज़ अपन डिस्कस करते हैं। इकोसिस्टम क्या है? एक यूनिट है, एक सिस्टम है जिसके अंदर लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स साथ में रहती हैं और एक दूसरे को अफेक्ट करती ही रहती हैं। So a system which is self contained, मतलब अपने आप में जो है वो आत्मनिर्भर होता है, जिसमें आपको लिविंग और नॉन लिविंग चीज़ें देखने को मिल जाती हैं।
अब आत्मनिर्भर कैसे? अगर मैं जंगल में जाऊं तो जंगल में ह्यूमन का इंटरफेरेंस ना के बराबर होता है, फिर भी जंगल चल रहा है, जानवर जी रहे हैं, रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, पेड़ पौधे फल फूल रहे हैं, फ्रूट्स बन रहे हैं, वेजिटेबल्स बन रहे हैं, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म सर्वाइव कर रहे हैं, डेथ हो रही है, तो एक तरीके से अपने आप वो चीज़ चल रही है, उसको बोलते हैं सेल्फ कंटेन्ड। तो इकोसिस्टम क्या होता है? इकोसिस्टम एक ऐसी यूनिट होती है, एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें लिविंग और नॉन लिविंग यानी कि बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट्स साथ साथ में रहते हैं और एक दूसरे पर डिपेंडेंट भी होते हैं, ऐसा कह सकते हो, और एक दूसरे को अफेक्ट भी वो करते रहते हैं। तो you again you can write और it consist of biotic plus abiotic components, इससे बना हुआ होता है। और सेल्फ कंटेंट, उसको एक ही चीज चाहिए बस काम करने के लिए, वो है सनलाइट। सनलाइट मिल जाएगी, बाकी सारा काम ये अपने आप देख लेता है। जैसे फॉरेस्ट की मैं बात करूं, फॉरेस्ट पे सनलाइट गिरती है तो ग्रीन प्लांट्स फोटोसिंथेसिस करते हैं और ऑक्सीजन भी बनाते हैं और फूड भी बनाते हैं। फिर हर्बीवोरस प्लांट्स को खाते हैं, हर्बीवोरस को स्मॉल कार्निवोर खाते हैं, स्मॉल कार्निवोर को लार्ज कार्निवोर खाते हैं। तो बेसिकली सिर्फ सनलाइट की मदद चाहिए, बाकी सारा काम पेड़ पौधे कर देते हैं उस जिंदगी को, उस फॉरेस्ट को आगे बढ़ाने के लिए और अपने आप चलाने के लिए। तो वो तो बेसिकली फॉरेस्ट हो गया, रिवर्स हो गई, लेक्स हो गए, मतलब, अ, नेचुरल चीज़ों की मैं बात कर रहा हूँ, उन्हें बोलते हैं अपन नेचुरल इकोसिस्टम। जैसे जंगल हो गया, डेजर्ट हो गया, माउंटेन्स हो गए, जहाँ पर ह्यूमन का आना जाना नहीं है और जो वहाँ पे छेड़छाड़ नहीं करते। छेड़छाड़ करता है नहीं, चीज़ों का चेंजेस हो जाएंगे, मामला गड़बड़ा जाएगा। तो जहाँ पे ह्यूमन का इंटरफेरेंस नहीं है, जैसे फॉरेस्ट हो गया, डेजर्ट हो गया, माउंटेन हो गए, वो सब नेचुरल इकोसिस्टम यहाँ पर होते हैं। लेकिन जहाँ पे ह्यूमन का इंटरफेरेंस आ गया, जैसे आपका क्रॉप फील्ड हो गए, खेत हो गए, पार्क हो गया, एक्वेरियम हो गए, ये सब ह्यूमन कंट्रोल्ड हैं। भाई पार्क्स में ह्यूमन का इंटरफेरेंस है, कौन से पेड़ लगाने हैं, कौन से हटाने हैं, कौन से जानवर को भगाना है, रखना है, एक्वेरियम में कौन सी मछली रखनी है, कौन सी हटानी है, कैसे ऑक्सीजन सप्लाई करनी है, कैसे साफ सफाई करनी है। तो जहाँ पे ह्यूमन का इंटरफेरेंस आ गया उसको बोलेंगे अपन आर्टिफिशियल इकोसिस्टम। कई बार ऐसा पूछा जाता है भाई नेचुरल इकोसिस्टम और आर्टिफिशियल इकोसिस्टम के एग्जाम्पल दीजिए और ये क्यों एक दूसरे से अलग होते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों आप क्या बोलोगे, जो नेचुरल इकोसिस्टम होता है उसको सिर्फ सनलाइट का इनपुट चाहिए, बाकी पूरा काम अपने आप हो जाता है, जिसमें जो मेन एनर्जी सप्लायर होते हैं वो ग्रीन प्लांट्स होते हैं। लेकिन जो आर्टिफिशियल इकोसिस्टम होता है उसके अंदर ह्यूमन का इंटरफेरेंस होता है, ह्यूमन बींग्स की छेड़छाड़ होती है, जिसके मद्देनजर रखते हुए, जिसके चलते हुए जो इकोसिस्टम है वो अपने आप काम करता है। अगर ह्यूमंस को हटा देंगे तो इकोसिस्टम गड़बड़ा जाएगा। अब एक्वेरियम रखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, अपन वहाँ पे मछलियों को दाना डालते हैं, ऑक्सीजन सप्लाई करते हैं, लेकिन अपन हट जाएं, छुट्टी पे चले जाएं तो एक्वेरियम खराब हो जाएगा, पानी सड़ जाएगा, मछली मर जाएगी। Same with the park and same with the crop. Crop में इरीगेशन मत करो आप, बीज मत बो, जमीन जो है ऐसे गड़बड़ हो जाएगी, कोई से पेड़ पौधे उग जाएंगे, हो सकता है उगे ही नहीं क्योंकि वहाँ पानी नहीं गिराओ। तो जो आर्ट, जो आर्टिफिशियल इकोसिस्टम होता है, अगर उसमें ह्यूमन का इंटरफेरेंस हटा दें या ह्यूमन का रोल हटा दें तो कहीं ना कहीं वो इम्बैलेंस वहाँ पर क्रिएट हो जाता है। तो ये मेन डिफरेंस होता है नेचुरल और आर्टिफिशियल इकोसिस्टम के बीच में मेरे प्यारे बच्चों, इसको लर्न कर लेना। ये एक तरीके से आपका विराट कोहली टॉपिक है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ V K topic, Virat Kohli topic. Now coming to next slide. देखिए कितना अच्छा इमेज से एक्सप्लेन कर रखा है। अगर मैं आर्टिफिशियल इकोसिस्टम की यहाँ पर बात करूं तो आप देखिए यहाँ पे एक तरीके से ये सिंगापुर में भी है, जहाँ तक मुझे याद है मेरा एक मित्र था उसने मुझे कुछ इमेजेस भेजी थी और वो सिंगापुर ही गया था। सिंगापुर में ऐसा एक्वेरियम है जिसमें आप ऐसे एंट्री कर सकते हो। आप इसमें देखोगे ये कांच का है, ये पूरा कांच का है और उस कांच के पीछे पूरा पानी भरा हुआ है। यहाँ पे देखिए रे फिश हो गई, अब ये मुझे पता नहीं कौन सी फिश है, ये भी रे फिश, ये शार्क है यहाँ पे। अब शार्क से बड़ी है तो मेरे हिसाब से वेल ही होगी। देखिए ये रे फिश है, यहाँ पे शार्क है, वेल है, मतलब गजब की बात है, शार्क भी रखी हुई है, वेल भी रखी है और रे फिश भी रखी हुई है, तो एक्वेरियम ही हो सकता है। तो ये मैन मेड है, देखिए यहाँ पे देख रहे हैं लोग एंजॉय कर रहे हैं, टूरिस्ट आ रहे हैं, प्लांट्स भी हैं, कोरल्स भी हैं, ऐसी बात नहीं। तो पूरा एक सिस्टम बना रखा है जो कि कौन कंट्रोल कर रहा है उसको, ह्यूमन बींग्स कंट्रोल यहाँ पर कर रहे हैं, इसलिए उसको नाम दिया गया आर्टिफिशियल इकोसिस्टम। लेजर पर्पस के लिए यहाँ पर इसको यूज़ किया जा रहा है। अगर अपन नेचुरल इकोसिस्टम पे कोई दूर दूर तक कुछ भी आपको इंसान दिखाई नहीं देगा, एकदम मस्त पानी बह रहा है, पेड़ पौधे उग रहे हैं, कितनी खुशी से पक्षी जो यहाँ पर बैठा है, कोई उसको बंद नहीं कर रखा है कांच के अंदर, एकदम खुला है और बहुत खुश है। तो यह है आपका नेचुरल इकोसिस्टम। हालांकि सुंदर ये भी लग रहा है, ये इससे ज़्यादा सुंदर नेचुरल से, लेकिन जो शांति मिल रही है आपको इमेज को देख के, आप मेरी बात से बिल्कुल एग्री करेंगे, इसको देख के एक मन में शांति का जो है वो एक शांति का जो है फीलिंग आती है मन में। इसको देख के, इसको देख के एक्साइटमेंट होता है, लेकिन जो मन में शांति आती वो फीलिंग इस इमेज को देख के आ रही है। क्योंकि नेचर से आप जितना कोरिलेट करोगे, जितना नेचर के पास होगे, उतना आप खुश रहोगे, उतनी आपकी हैप्पीनेस बढ़ेगी। आगे बढ़ते हैं। Now components of ecosystem, there are two main components of ecosystem. देखिए अपन डिस्कस कर चुके हैं, लिविंग और नॉन लिविंग। देखिए बायो का मतलब होता है प्यारे बच्चों लिविंग, वर्ड बायो का मतलब ही लाइफ होता है, लिविंग होता है। तो ए बायोटिक यानी यहाँ पर हो जाएगा नॉन लिविंग और बायोटिक यहाँ पर हो जाएगा लिविंग। ठीक है, तो आप चाहो तो लिख सकते हो यहाँ पर बायोटिक का मतलब होता है लिविंग और ए लगा दिया तो नॉन लिविंग। तो अगर अपन देखें इसमें इमेज में, देखिए बायोटिक फैक्टर में फंजाई आ गई, आपके प्लांट्स आ गए, प्रोटिस्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, एनिमल आ गए, बैक्टीरिया आ गए, तो सारे लिविंग है। तो जो भी लिविंग कंपोनेंट्स होते हैं उन सबको बायोटिक फैक्टर में इंक्लूड कर लिया गया। लेकिन मैं बात करूँ एयर की, सैलिनिटी यानी एक तरीके से सैलिनिटी यानी सॉल्ट, जैसे पानी सलाइन यानी पानी नमकीन है, तो ये एयर हो गया, सैलिनिटी हो गई, मिट्टी हो गई, temperature, light, water, mineral, pH, humidity, यानी इसमें एटमॉस्फेरिक एलिमेंट्स भी आ गए, जैसे आपका लाइट हो गया, एयर हो गई, साथ ही साथ में नॉन लिविंग थिंग्स आ गए, जैसे रॉक्स, वाटर, सॉइल। तो जो सब नॉन लिविंग थिंग्स है जिसमें आपके नॉन लिविंग थिंग्स आ गए, एटमॉस्फेरिक एलिमेंट्स आ गए, जैसे टेम्परेचर, सनलाइट, इनको बोलते हैं अपन एबायोटिक फैक्टर। तो इकोसिस्टम में बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर साथ में रहते हैं और एक दूसरे को प्रभावित भी करते रहते हैं, मतलब डिपेंडेंट भी होते हैं, आप ऐसा कह सकते हो। आगे बढ़ते हैं।
ना biotic components, biotic component is a community, इसमें प्लांट और एनिमल दोनों ही शामिल होते हैं। और एनिमल्स के अंदर प्यारे बच्चों आप माइक्रो ऑर्गेनिज्म को भी इंक्लूड कर सकते हो, which is made up of many different dependent popul-, interdependent populations. So biotic में आपके प्लांट, एनिमल, माइक्रो ऑर्गेनिज्म सभी आ जाते हैं जो कि एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट होते हैं। और अपन को पता भी फूड चेन चलती है। फूड चेन में से आपने पढ़ रखी क्लास सेवन्थ में, लेकिन आपको पता है फूड चेन में क्या होता है, एक ऑर्गेनिज्म दूसरे को खाता है, दूसरा ऑर्गेनिज्म तीसरे को खाता है और एनर्जी लेता है। तो इंटरडिपेंडेंट तो वैसे ही होते हैं। तो बायोटिक फैक्टर्स में आपके सारे लिविंग, अ, ऑर्गेनिज्म आ जाएंगे, चाहे वो प्लांट हो, चाहे वो एनिमल हो, चाहे वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही क्यों ना हो। अब इसमें तीन तरह के ऑर्गेनिज्म आते हैं प्यारे बच्चों, प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और डीकम्पोजर। प्रोड्यूसर को यहाँ पर ऑटोट्रॉफ बोला जाता है। ऑटो का मतलब होता है सेल्फ, ट्रॉफ का मतलब होता है टू प्रिपेयर। ऑटो का मतलब होता है सेल्फ, ट्रॉफ का मतलब होता है प्रिपेयर। तो जहाँ पे भी वह ट्रॉफ आ जाएगा उसका मतलब हो जाएगा प्रिपेयर करना। तो ये बात आपको प्यारे बच्चों पता होनी चाहिए, है ना। नहीं पता तो अभी ज्ञात कर लीजिए। तो बेसिकली तीन तरह के ऑर्गेनिज्म होते हैं। पहला तो हो गया प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर में आमतौर पे ग्रीन प्लांट्स आते हैं या फिर कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं by the process of photosynthesis. इन्हें ऑटोट्रॉफ भी बोला जाता है, प्रोड्यूसर भी। कंज्यूमर हो गए, कंज्यूमर को हेटेरोट्रॉफ बोला जाता है क्योंकि अपना खाना खुद नहीं बनाते, ये दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंडेंट होते हैं अपने फूड की रिक्वायरमेंट के लिए। डिकम्पोजर भी अपने डिस्कस कर लिया, बैक्टीरिया एंड फंजाई होते हैं, इन्हें सैप्रोट्रॉफ भी बोला जाता है या फिर सैप्रोफाइट्स भी इनको बोल दिया जाता है। तो इनके बारे में बच्चों अपन वन बाय वन डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले एबायोटिक फैक्टर की ओर अपन नजर घुमा लेते हैं। तो एबायोटिक कंपोनेंट्स क्या होते हैं, इसमें आपके फिजिकल एनवायरनमेंट आ गया, जैसे सॉइल, वाटर एंड एयर। तो दो चीजें, एक तो फिजिकल एनवायरनमेंट और एक इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस। फिजिकल एनवायरनमेंट में सॉइल, वाटर, स्टोन एटसेट्रा और इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन गैसेस वगैरह। और इसमें क्लाइमेटिक फैक्टर भी आ जाते हैं। ये बात बच्चों मैंने नोट में डाली और आप चाहते हो उसको विराट कोहली टॉपिक भी बोल सकते हो। इसके अंदर आपके क्लाइमेटिक फैक्टर्स आते हैं, जैसे लाइट हो गया, टेम्परेचर हो गया, ह्यूमिडिटी हो गई, तो ये सब भी इसके अंदर आ जाते हैं। Physical environment, inorganic substances and your atmospheric elements, तो ये सारी चीज़ें किसमें आती हैं, एबायोटिक कंपोनेंट्स में आ जाती हैं। इकोसिस्टम का फंक्शन क्या होता है और ये कैसे काम करता है, the functioning of an ecosystem. देखिए जो भी इकोसिस्टम होता है उसको सनलाइट चाहिए होती है, बाकी सारा काम अपने आप ग्रीन प्लांट्स कर देते हैं। सनलाइट आई, जो भी ग्रीन प्लांट्स थे उन्होंने उसको सनलाइट को ट्रैप करा, फोटोसिंथेसिस करा और फूड बनाया in the form of glucose. तो अब बच्चों जो आपके एनिमल्स होते हैं जो ग्रीन प्लांट्स को खाते हैं, उन्होंने उस ग्रीन प्लांट से एनर्जी ली और उन एनिमल्स को जब दूसरे एनिमल्स खाते तो उन्होंने इनडायरेक्ट, देखिए जो भी एनर्जी आती है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्लांट से आती है। समझिए कैसे, अगर मैं डायरेक्ट एनर्जी की बात करूं, अगर मैं यहाँ पर डायरेक्ट एनर्जी की बात करूँ उसका एग्जाम्पल आ जाएगा हर्बीवोर्स।
या हर्बीवोरस एनिमल्स। ये डायरेक्ट एनर्जी इनको प्लांट से मिलती है। अगर मैं इनडायरेक्ट एनर्जी की बात करूं तो इसमें आ जाएंगे कार्निवोरस एनिमल्स। तो कार्निवोरस एनिमल्स क्या करते हैं, ये हर्बीवोर को खाते हैं, और हर्बीवोर क्या कर रहे हैं, प्लांट्स को खा रहे हैं। तो यानी जो भी एनर्जी आ रही है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली प्लांट से ही आ रही है। अगर मैं हर्बीवोर एनिमल की बात करूं तो ये प्लांट को खा के एनर्जी ले रहे हैं और कार्निवोर हर्बीवोर को खा के एनर्जी, तो एनर्जी अल्टीमेट आप प्लांट से ही रही है। तो जो हर्बीवोर हो गए वो डायरेक्ट, डायरेक्ट डिपेंडेंट हो गए और जो कार्निवोर हो गए वो इनडायरेक्ट डिपेंडेंट हो गए। तो चाहे कोई सा भी केस हो, एनर्जी पूरी प्लांट से ही आती है। तो इकोसिस्टम की फंक्शनिंग कैसे चलती है, वो चलती है सोलर एनर्जी से, क्योंकि प्रोड्यूसर क्या करते हैं, ग्रीन प्लांट्स को प्रोड्यूसर बोलते हैं क्योंकि वो फूड प्रिपेयर करते हैं in the form of, uh, glucose by the process called photosynthesis. तो अब ये जो एनर्जी आ रही है वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली प्लांट से ही आ रही है और इसी एनर्जी को यूज करके इकोसिस्टम जो है वो फंक्शनिंग करता है यहाँ पे। तो इस तरह से बच्चों अब अपन इस टॉपिक को भी डिस्कस कर लिया है। अब नेक्स्ट स्लाइड की अपन बात करते हैं, producer, consumer and decomposer. Producer यानी जो खुद प्रोड्यूस करता है, बनाता है, क्या प्रोड्यूस करता है, प्रोड्यूस फूड, किसकी फॉर्म में, in form of glucose, in the form of glucose. अब ये बात आपको समझनी होगी बच्चों यहाँ पे। अब कई बच्चों के मन में ऐसा सवाल उठ रहा होगा कि, कि सर मम्मी भी तो खाना खुद बनाती है तो फिर मम्मी को प्रोड्यूसर क्यों नहीं बोलते? बिल्कुल सही बात है, मम्मी खाना बनाती है, मम्मी मैगी नहीं बनाती, मम्मी पास्ता नहीं बनाती, लेकिन मम्मी पालक बनाती है, मम्मी लौकी बनाती है, मम्मी करेला, मम्मी पिज्जा नहीं बनाती, मम्मी सैंडविच कम बनाती है, लेकिन मम्मी टमाटर की सब्जी बनाती है, आलू के पराठे बनाती है। बनाती तो है ना, तो मम्मी को प्रोड्यूसर क्यों नहीं बोला जाता? तो आज मैं आपका डाउट क्लियर कर रहा हूँ, मम्मी बनाती नहीं है, मम्मी तो कुक करती है। खाना तो अपन मार्केट से लेके आते हैं ना। अगर आप नॉनवेज लेके आ रहे हो, अंडे, चिकन, तो ये सब प्लांट सोर्स, एनिमल सोर्स से आ रहा है। और अगर आप फ्रूट्स वेजिटेबल्स तो प्लांट सोर्स से आ रहा है, तो बेसिकली फूड तो अपन थोड़ा ना, फूड तो अपन लेके आ रहे हैं। या तो मिल्क हो गया तो एनिमल सोर्स हो जाएगा, वेजिटेबल्स फ्रूट्स हो गए तो प्लांट्स, तो फूड तो अपन लेके आ रहे हैं और अपन उसको कुक करने का काम कर रहे हैं। बेसिकली अपन तो नहीं, मम्मी कुक करने का काम करते हैं, इसलिए अपन लोग प्रोड्यूसर नहीं होते। अपन लोग या तो हेटेरोट्रॉफ होंगे या फिर कंज्यूमर होंगे यहाँ पे। तो जो प्लांट्स, जो ग्रीन प्लांट जो प्रोड्यूसर होते हैं वो बेसिकली वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, जो कि इनऑर्गेनिक चीजें होती है जिन्हें इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस बोला जाता है, इन्हें यूज करके वो, अ, बेसिकली क्लोरोफिल की मदद से अपना फूड बनाती है, जो कि होता है ग्लूकोज। जैसे ग्रीन प्लांट्स एंड बीजी है, तो फोटोसिंथेसिस इक्वेशन में लिख देता हूँ यहाँ पे। तो ग्रीन प्लांट्स क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, वैसे आप लोगों ने ये पढ़ रखा होगा बट फिर भी समझाने के पर्पज से, carbon dioxide plus water In the presence of chlorophyll and sunlight, green plant prepare their food which is glucose and release gas which is oxygen and water in the form of water vapor. तो ये है बच्चों आपकी फोटोसिंथेसिस का एक abbreviated form, abbreviated form. Carbon dioxide air से, वाटर सॉइल से, in the presence of sunlight and chlorophyll. देखिए जो भी प्लांट का ग्रीन कलर आता है वो क्लोरोफिल की वजह से ही आता है। और क्लोरोफिल का काम क्या होता है? सनलाइट को ट्रैप करना, सनलाइट को यहाँ पर ऑब्जर्व, एब्जॉर्ब करना, ठीक है। और फिर क्या होता है? ग्लूकोज बनता है जो कि प्लांट का फूड होता है, और जो गैस रिलीज होती है वो ऑक्सीजन गैस होती है प्लस वाटर। तो बच्चों जो फूड स्टोर होता है ना, इस बात को लर्न कर लेना, जो फूड स्टोर होता है वो स्टार्च की फॉर्म में होता है। Store in the form of starch, store in the form of starch. चलिए अब आगे बढ़ते हैं अपन। अब कंज्यूमर, अब देखिए इसमें बीजीए का फुल फॉर्म होता है blue, blue green algae, BGA यानी ब्लू ग्रीन एल्गी। तो बेसिकली ग्रीन प्लांट के साथ साथ जो बीजीए होती है blue green, uh, blue green algae, blue green algae वो भी फोटोसिंथेसिस करती है और अपना खाना बनाती है in the form of glucose. Hmm, consumer जो कंज्यूम करते हैं, विच कंज्यूम, कंज्यूम यानी यूज करते हैं। तो ये खुद तो खाना नहीं बनाते, लेकिन जो खाना बना हुआ है प्लांट्स के द्वारा उनको यूज करते हैं। The organism which consume food prepared by producer are called consumer. जितने भी एनिमल्स होते हैं वो सभी कंज्यूमर होते हैं। ठीक, कुछ जैसे बीजी हो गए खुद तो खुद बना सकते हैं, लेकिन आमतौर पे मेजोरिटी ऑफ एनिमल्स क्या होते हैं, कंज्यूमर ही होते हैं। अपन भी कंज्यूमर है, डॉग भी कंज्यूमर है, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी कंज्यूमर है। तो बेसिकली अपन क्या कर रहे हैं, खुद खाना नहीं बना रहे, ह्यूमन बींग्स कुक करते हैं, बाकी सारे डायरेक्ट खाते हैं, लेकिन अपन खाना खुद नहीं बनाते, अपन डिपेंडेंट हैं किसी और ऑर्गेनिज्म पे जो कि एक ग्रीन प्लांट अपनी फूड रिक्वायरमेंट के लिए। तो जो ऑर्गेनिज्म जो रेडीमेड फूड को यूज करते हैं उन्हें बोलते हैं अपन कंज्यूमर। अब आगे बढ़ते हैं अपन, तो बेसिकली कंज्यूमर को अपन ने तीन, अ, सिंपल कैटेगरी में बांटा, हर्बीवोर, कार्निवोर और ओमनीवोर। हालांकि ये सब आप पढ़ चुके हो और कई बार पढ़ चुके हो, हर्बीवोर, कार्निवोर और ओमनीवोर। तो हर्बीवोर, हर्बीवोर नाम से पता पड़ रहा है हर्ब, हर्ब्स, हर्ब्स क्या होते हैं? They are a kind of plants. देखिए हर्ब क्या होते हैं, एक तरीके के पेड़ होते हैं या प्लांट्स होते हैं जी जो छोटे होते हैं, सबसे छोटी हाइट वाले हर्ब होते हैं, ठीक है, उनकी जो स्टेम होती है वो सॉफ्ट और टेंडर होती है, ठीक है, और बेसिकली ब्रांचेज इनमें कम देखने को मिलती हैं। तो हर्बीवोर हर्ब से आया, हर्ब यानी प्लांट्स, तो बेसिकली जो प्लांट्स को खाते हैं उन्हें हर्बीवोर्स बोलते हैं। इसमें आप कैमल आ गया, ऑक्स आ गया, हिप्पोपोटामस, देखिए कितना बड़ा होता है, लेकिन फिर भी हिप्पोपोटामस हर्बीवोर होता है। आप चाहो तो काउ, गोट भी यहाँ पर लिख सकते हो, बफेलो भी लिख सकते हो, डोंकी, हॉर्स एटसेट्रा, जो भी आप, जो यूनिक है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया। जैसे आपका कैमल हो गया, ऑक्स हो गया, hippopotamus, they all are herbivorous. अब कार्निवोर्स आपको पता है जो अदर ऑर्गेनिज्म के फ्लैश को खाते हैं उन्हें बोलते हैं कार्निवोर। जैसे फ्रॉग हो गया, किंगफिशर एक बर्ड है, हॉक बर्ड है, लिजर्ड यानी छिपकली। तो ये जो भी ऑर्गेनिज्म है वो सारे आपके कार, जैसे फ्रॉग, लिजर्ड, हॉक, फ्रॉग आपको पता है मेंढक, किंगफिशर एक बर्ड है, हॉक भी एक बर्ड है, बर्ड ऑफ प्रे है, लिजर्ड छिपकली आपको पता है। तो सारे क्या होते हैं, कार्निवोर यहाँ पर होते हैं। अब अब ये बच्चों यहाँ पे विराट कोहली टॉपिक है, विराट कोहली टॉपिक, तो उसको भी दो में बांटा गया, स्मॉल कार्निवोर और लार्ज कार्निवोर। ध्यान से सुनना बच्चों को, स्मॉल और लार्ज कार्निवोर्स में आमतौर पे प्रॉब्लम रहती रहती है। स्मॉल कार्निवोर्स वो होते हैं जो कि हर्बीवोर्स को खाते हैं। जैसे आपके एग्जांपल के तौर पे फ्रॉग, लिजर्ड एटसेट्रा, ये सब क्या है, स्मॉल कार्निवोर्स हैं, ये आपके हर्बीवोरस एनिमल्स को खाते हैं। और लार्ज कार्निवोर वो होते हैं जो कि स्मॉल कार्निवोर को खाते हैं, यहाँ पे हर्बीवोर को भी खा सकते हैं, ठीक है। इसमें एग्जांपल लायन, टाइगर, हॉक, ये सब आ जाता है। अच्छा, अब स्मॉल कार्निवोर को सेकेंडरी कंज्यूमर भी बोलते हैं और लार्ज कार्निवोर को टर्शरी कंज्यूमर भी बोलते हैं, इसको लर्न कर लेना। Small carnivore secondary consumer, large carnivore tertiary consumer. अब बात करते हैं ओमनीवोर्स की। भाई मारुति की ओमनी वैन आती है, उस मारुति की ओमनी वैन का मल्टीपर्पस यूजेस को आप टैक्सी के तौर पे यूज कर सकते हो, पर्सनल व्हीकल के तौर पे यूज कर सकते हो, और आमतौर पे मूवी में किडनैपिंग भी सिर्फ मारुति ओमनी के द्वारा ही दिखाई जाती है। तो ओमनीवोर्स क्या होते हैं, वो एनिमल्स होते हैं जो सब कुछ खाते हैं, सब कुछ मतलब है प्लांट भी खाते हैं और एनिमल पार्ट्स भी खाते हैं। क्रो, स्पैरो, मैना, आंट, बियर, ये सब क्या है, आपके ओमनीवोर हैं। एक और इंपॉर्टेंट एग्जांपल देख लो, उसमें कॉकरोच। कॉकरोच भी क्या है यहाँ पर बच्चों, ओमनीवोर है, यानी ये प्लांट पार्ट्स भी खाता है और एनिमल पार्ट्स भी खाता है। नाम से पता पड़ा ओमनीवोर्स, जहाँ पे वर्ड हर्बी आ जाए तो यानी हर प्लांट, ओमनीवोर यानी ओमनीवन, मल्टीपर्पज यानी प्लांट भी खाते हैं एनिमल भी खाते हैं, और कार्निवोर अपने आप आपको याद आ जाएगा भाई एनिमल या एनिमल के फ्लैश को खाते हैं। चलिए अब बच्चों आगे बढ़ते हैं इसी बात पे ना। डीकम्पोजर क्या होते हैं? डीकम्पोजर वो सभी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसका एग्जाम्पल है बैक्टीरिया एंड फंजाई, जिन्हें सैप्रोट्रॉफ भी बोला जाता है। इधर मैं लिख देता हूँ सैप्रोट्रॉफ्स, जो कि कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मटेरियल को ब्रेक डाउन कर देते हैं डेड प्लांट्स एनिमल्स के इनटू सिंपलर फॉर्म और नॉन पॉइजनस फॉर्म। अब जो बैक्टीरिया फंजाई है क्या करता है, ये अपने बॉडी से कुछ सीक्रेशन निकालते हैं, फिर उससे जो भी ऑर्गेनिक मैटर होता है उसको डाइजेस्ट करते हैं, फिर कुछ पोर्शन तो खुद यूज करते हैं फॉर ग्रोथ एंड मेंटेनेंस और बाकी अर्थ को लौटा देते हैं। तो यानी रिसाइकलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट्स में कौन मदद करता है? डीकम्पोजर करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है रिसाइकलिंग, ये देखो ये रिसाइकलिंग ऑफ मटेरियल, ये आपका विराट कोहली वर्ड है, विराट कोहली लाइन। तो डीकम्पोजर को सैप्रोट्रॉफ भी बोला जाता है और सैप्रोफाइट्स भी बोला जाता है। अब होता क्या है, ये क्या करते हैं, इसका एग्जांपल है बैक्टीरिया एंड सर्टेन फंजाई। ये अपने बॉडी से सीक्रेशन निकालते हैं और जो भी ऑर्गेनिक मैटर उसको ब्रेक डाउन करते हैं तो सिंपलर फॉर्म में, फिर खुद तो कुछ यूज कर लेते हैं फॉर ग्रोथ डेवलपमेंट मेंटेनेंस, बाकी जो अर्थ को लौटा देते हैं, डिकम्पोज कर देते हैं, ब्रेक डाउन कर देते हैं, मिट्टी में है तो मिट्टी को लौटा देंगे ताकि वापस से वो यूज में आ सके। देखिए अगर डिकम्पोजर नहीं होंगे, इस बात को समझना। अब मैंने ये अज्यूम किया कि यार डिकम्पोजर इस धरती से नष्ट हो गए, एक भी नहीं बचा। अब कुछ पेड़ मर गए, गिर गए, कुछ जानवर मर गए, तो एज इट इज पड़े रहेंगे, यानी उनके अंदर जो न्यूट्रिशन पड़ा हुआ है वो उनके अंदर लॉक हो गया, वो वापस से अर्थ को रिटर्न नहीं होगा। मतलब अब जैसा अपन ने प्लांट को ग्रो करा तो प्लांट क्या करेगा, सॉइल से न्यूट्रिशन लेगा, फिर प्लांट को एनिमल खाएगा तो एनिमल ने वो न्यूट्रिशन लिया, एनिमल मर गया लेकिन डिकम्पोजर नहीं है तो जो न्यूट्रिशन जो सॉइल से आया था प्लांट के द्वारा वो एनिमल में ही लॉक हो जाएगा, वापस से रिटर्न नहीं होगा। तो एक तरह से न्यूट्रिशन लॉक हो जाएगा ना, तो ये डिकम्पोजर क्या करते हैं, अनलॉक कर देते हैं। मतलब जो भी न्यूट्रिशन आया उस ऑर्गेनिज्म के अंदर, जब ऑर्गेनिज्म की डेथ होती है उस न्यूट्रिशन को वापस से लौटा देते हैं डिकम्पोज करके, ताकि न्यूट्रिशन वापस से री अवेलेबल हो जाए for the use by the producers. Plants वापस उसको यूज कर पाए और वापस से नया जो है फूड वो बना पाए। तो ये काम होता है मेन डिकम्पोजर की, कि न्यूट्रिएंट्स की साइकिलिंग में मदद करते हैं। डिकम्पोजर नहीं होगा तो जो भी डेड प्लांट्स एंड एनिमल्स उनमें जो न्यूट्रिशन पड़ा हुआ है वो लॉक हो जाएगा, वो वापस से रिटर्न नहीं होगा। तो जब तक आप कुछ दोगे नहीं तो आप कुछ पाओगे नहीं। तो ये धरती भी सिद्ध करती है कि दोगे तभी कुछ आप यहाँ पर पा पाओगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं बच्चों। डिकम्पोजर तो बेसिकली मशरूम है और मशरूम एक फंगस का बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल है। देखिए इस तरह की मशरूम जो रेड कलर की होती है, जिसके ऊपर व्हाइट स्पॉट्स होते हैं, इसे टोड स्टूल बोला जाता है। ये जहरीली होती है। देखिए जो मशरूम जहरीली होती है उसको टोड स्टूल बोला जाता है। ये these are poisonous, poisonous mushrooms.
तो जो मशरूम जहरीली होती है आमतौर पर उसको बच्चों टोडस्टूल के नाम से जाना जाता है। और ये जो मशरूम है रेड कलर की जो एलिस इन द वंडरलैंड में भी दिखाई जाती है, उसको क्या बोलते हैं बच्चों, अपन टोडस्टूल बोलते हैं। तो बच्चों जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो टोडस्टूल होते हैं, देखिए मशरूम जो होते हैं बेसिकली वो एक फंगस होते हैं जिनको अपन आमतौर पे खाते हैं और मैं खाता हूँ। और मेरा ऐसा मानना है कि आजकल के बच्चे जो है, पहले लोग ओपन नहीं हुआ करते थे, लोग मशरूम को नॉन वेज से कंपेयर किया करते थे। आज मुझे याद है जब मैं उस टाइम तो खैर हमारे पास अवेलेबिलिटी नहीं हुआ करती थी मशरूम्स की, लेकिन उस टाइम जब हम मशरूम की बातें किया करते थे तो लोग बोलते हैं नॉन वेज है, पता नहीं कैसे लोग खाते हैं, क्या चीज़ है क्या नहीं है। लेकिन एक फंगस है और ये कोई नॉन वेजिटेरियन फूड नहीं है, उसको वेजिटेरियन फूड में ही इंक्लूड किया जाता है और उसको खाया जाता है। और बहुत रिच इन न्यूट्रिएंट्स होते हैं, इसमें प्रोटीन होता है, शायद सेलेनियम भी होता है, कई सारे ऐसे मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो अपनी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए बहुत ही अच्छे माने जाते हैं। तो जो इस तरह के मशरूम्स होते हैं जिनमें रेड कलर होता है और वाइट पैचेस होते हैं, उन्हें टोडस्टूल बोला जाता है आमतौर पे, ठीक है। ये पॉइजनस होते हैं, तो ज-, इन्हें हिंदी में सांप की छतरी भी बोला जाता है। जब हम छोटे हुआ करते थे तो इन्हें सांप की छतरी बोलते थे। ऐसा कुछ भी नहीं कि इसके आसपास सांप रहते हैं, ऐसी कोई भी बात नहीं है, बट ठीक है, बोला जाता तो हम भी बोल लिया करते थे। तो बच्चों जो मशरूम्स होते हैं इनको जब भी आपको खाना है तो आप किसी भी जगह से तोड़ के इनको ना खाएं, हो सकता है ये पॉइजनस भी हों। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी मशरूम लें आप तो किसी प्रॉपर शॉप से लें जो कि उसको बेचता है खाने के लिए। मैं आपको बताऊं, जो बच्चे कोटा में रहते हैं तो बेस्ट प्राइस बहुत ही बढ़िया जगह है जहाँ पे आपको mushroom most of the time available मिल ही जाएंगे। मैं जितनी बार भी गया हूँ उसमें से हो सकता है जैसे महीने में अगर मैं चार बार गया तो हो सकता है एक बार मशरूम देखने को, बाकी तीनों बार मशरूम मुझे देखने को मिलते हैं। तो वहाँ से आप ले सकते हो। फोर्टी रुपीज़ का एक पैकेट आता है और काफ़ी ढाई सौ ग्राम उसके अंदर होता है। टेस्टी भी होता है और हेल्दी भी होता है। आप चाहो तो उसको फ्राई करके खा लो या फिर सब्जी के अंदर डाल के उसको आप यूज़ कर सकते हो। It's very good. चलिए अब आगे बढ़ते हैं बच्चों। इंपॉर्टेंस ऑफ डीकम्पोजर, देखिए यहाँ पे भी फंगस आ गई। तो मशरूम, तो अपन ये चीज़ डिस्कस कर चुके हैं, डीकम्पोजर्स को अपन सेप्रोट्रॉफ बोलते हैं, कि डीकम्पोजर को अपन सेप्रोट्रॉफ बोलते हैं और सेप्रोफाइट्स भी इनको बोला जाता है। वैसे इसका एग्जाम्पल फंजाई नहीं है, बैक्टीरिया भी इसी के अंदर आते हैं। एग्जाम्पल बैक्टीरिया एंड फंजाई, क्योंकि आमतौर पे आप, अ, इस मशरूम के डायग्राम देख रहे हो तो हो सकता है आपको ऐसा लगे भी फंगस की बात नहीं हो रही है, इसमें बैक्टीरिया एंड फंजाई दोनों ही देखने को मिलते हैं। तो जो डिकम्पोजर्स होते हैं प्यारे बच्चों, इनका क्या काम होता है, इन्हें सेप्रोफाइट्स भी बोलते हैं, सेप्रोट्रॉफ भी बोलते हैं।
ये अपने बॉडी से कुछ सीक्रेशंस, कुछ एंजाइम्स को रिलीज करते हैं। अब ये सीक्रेशंस क्या करते हैं, जो भी डेड प्लांट या फिर डेड एनिमल है या फिर उनके बॉडी पार्ट्स हैं, उनको धीरे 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 डिसॉल्व करके कहीं ना कहीं उसको सिंपल फॉर्म में या फिर लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। फिर थोड़ा बहुत जो मटेरियल होता है वो खुद यूज़ कर लेते हैं ग्रोथ डेवलपमेंट मेंटेनेंस के लिए, और रिमेनिंग रिटर्न कर देते हैं किसको, एटमॉस्फेयर को, चाहे वो सॉइल हो, चाहे वो वाटर हो, चाहे वो एयर हो, तो उसको return to the nature, nature को लौटा देते हैं, ताकि वो जो न्यूट्रिएंट्स जो लॉक हो गए तो उस पर्टिकुलर प्लांट एनिमल में वापस से रिलीज हो जाएँ और वापस से प्लांट्स उनको यूज़ करके नए न्यूट्रिएंट्स बना सकें। इसी को बोला जाता है रिसाइकलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट्स। पर दोबारा रिपीट करता हूँ भाई, जो भी प्लांट या एनिमल है उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स लॉक हैं, जब उसकी डेथ होती है तो डिकम्पोजर क्या करते हैं, उसको डिकम्पोज कर देते हैं। अब डिकम्पोज करने से क्या होगा, जो भी उसकी बॉडी में लॉक न्यूट्रिएंट्स हैं वो वापस से एटमॉस्फेयर को रिटर्न हो जाएंगे, लौट जाएंगे, ताकि वापस से जो ग्रीन प्लांट्स है उसको यूज़ करके न्यूट्रिएंट्स को वापस से अवेलेबल करा सके for the use of another animals या फिर यूज़ फॉर अदर पर्पसेस। तो इसलिए रिसाइकलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट्स में जो सबसे बड़ा रोल होता है प्यारे बच्चों, वो होता है डिकम्पोजर्स का या फिर सेप्रोफाइट्स का। चलिए अब देखते हैं क्या बोलना चाह रहा है। ठीक है, डिकम्पोजिंग में मदद करते हैं किसकी, dead bodies of plants and animals. इसलिए अपन क्लींजिंग एजेंट भी बोलते हैं। भाई देखो बहुत सिंपल सी बात है बच्चों, इसमें कोई कंफ्यूजन है ही नहीं कि अगर कोई एनिमल या प्लांट देखिए तो अपन अभी तो क्या स्वच्छ भारत अभियान चल गया तो सफाई होती रहती है, मुझे मान के चलो स्वच्छ भारत अभियान नहीं चल रहा तो, तो जो भी एनिमल की डेथ हो गई या फिर पतझड़ हो गया, कुछ भी गिर रहे हैं, तो अगर डिकम्पोजर नहीं होंगे तो वो वहीं वहीं पड़े रहेंगे, पड़े रहेंगे और एकदम मतलब बीमारियों का घर हो जाएगा वहाँ पे। आप बात को समझ पा रहे हो भाई? कोई अब इतना सा मान के चलो भाई, कोई गाय भी मर जाती है तो उसके कुछ घंटों बाद ही बहुत गंदी बदबू आती है, मतलब हम उसको कुछ देर भी नहीं रख सकते, तो अपन को फ़ोन करके बुलाना पड़ता है, म्यूनिसिपल पार्टी से कुछ लोगों को बुलाना पड़ता है जो कि उसको उठा के लेके जाते हैं। तो मुझे मानो अगर डिकम्पोजर नहीं होते तो ये सारी चीज़ें हैं ये डिकम्पोज नहीं होंगी और एक बीमारियों का घर बन जाएंगी। तो क्योंकि डिकम्पोज करके इन्हें सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, नेचर को रिटर्न कर देते हैं, इसलिए इन्हें क्लींजिंग एजेंट ऑफ एनवायरनमेंट भी बोला गया है। In the absence of decomposer, the dead bodies of plants and animals would keep lying as such. मैंने कहा ना ऐसे कैसे पड़े रहेंगे, और जो एलिमेंट जो इनकी बॉडी में लॉक हो गए थे वो रिटर्न नहीं हो पाएंगे ओरिजिनल पूल को। ओरिजिनल पूल में क्या आएगा, सॉइल, एयर एंड वाटर, जहाँ से उनको लिया गया था। भैया प्लांट है, प्लांट ने क्या करा, मिट्टी से सॉइल से न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करा, मिनरल वगैरह को एब्जॉर्ब करा और ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करी। तो वो जो मिट्टी से जो उसने न्यूट्रिएंट्स लिए थे उस प्लांट बॉडी में लॉक हो गए। तो जब तक प्लांट बॉडी वापस से सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट नहीं होगी, उस प्लांट की डेथ नहीं होगी, तब तक वो न्यूट्रिएंट उसी में लॉक रहेंगे। फिर जब उस प्लांट की डेथ हुई तो जो डिकम्पोजर होंगे उस प्लांट की बॉडी पे एक्ट करेंगे, उसे ब्रेक डाउन करेंगे, फिर जो उसकी बॉडी में लॉक न्यूट्रिएंट्स थे वापस से उसको ओरिजिनल सोर्स या फिर ओरिजिनल पूल को रिटर्न कर देंगे, ताकि वो न्यूट्रिएंट्स वापस से री अवेलेबल हो जाएं for the use by other animals and organisms. तो इसलिए डिकम्पोजर को अपन बोलते हैं they are the important agents for the recycling of nutrients. चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
ना फूड चेन, सिंपल सरल भाषा में कौन किसको खा रहा है, इस लंबी चेन को अपन क्या बोलते हैं, food chain. The chain of organisms which shows who eats whom is known as food chain. The food और energy can be transferred from one organism to the other through the food chains. भाई खाना कह लो या एनर्जी कह लो, इसमें अपन जो वर्ड यूज करेंगे वो एनर्जी ही यूज करेंगे, और एनर्जी मोर अप्रोप्रिएट है यहाँ पे, क्योंकि जब चीज़ों को समझेंगे तो एनर्जी की टर्म्स में समझने में बहुत ही आसानी यहाँ पर होने वाली है। तो जो फूड या एनर्जी होती है इसका ट्रांसफर होता है एक ऑर्गेनिज्म से अगले ऑर्गेनिज्म पर, उसको कौन दर्शाता है, फूड चेन यहाँ पर दर्शाती है। आमतौर पे जितनी भी फूड चेन होती हैं सब ग्रीन प्लांट यानी प्रोड्यूसर से ही स्टार्ट होती हैं। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए, जो प्रोड्यूसर्स होते हैं वहीं से ग्रीन जो, जो आपकी फूड चेन्स होते हैं वो स्टार्ट होती हैं। प्रोड्यूसर नहीं होंगे तो फोटोसिंथेसिस नहीं होगा। अब फोटोसिंथेसिस नहीं होगा बच्चों तो आपको पता नहीं फूड बनेगा नहीं ऑक्सीजन बनेगी, तो फूड ही नहीं बनेगा तो हर्बीवोरस क्या खाएंगे, जब हर्बीवोरस कुछ नहीं खाएंगे तो कार्निवोरस क्या खाएंगे, लाइफ ही फिनिश हो जाएगी। तो जो फूड चेन आमतौर पर स्टार्ट होती है वो सारे केसेस में, ऑलमोस्ट सभी केसों में ग्रीन प्लांट या फिर प्रोड्यूसर से ही स्टार्ट होती है, क्योंकि वो सनलाइट की एनर्जी को यूज़ करके फूड बनाएंगे, फिर उन फूड को हर्बीवोरस खाएंगे, हर्बीवोरस को कार्निवोरस खाएंगे एंड सो ऑन। इसको आगे पढ़ेंगे अपन ट्रॉफिक लेवल्स के अंदर, ठीक है। अब फूड चेन रिप्रेजेंट, अच्छा इसमें एक बात ध्यान रखने लायक ये कि यूनिडायरेक्शनल होती है, जो एनर्जी का मूवमेंट होता है वो यूनिडायरेक्शनल होता है। आगे अपन एग्जाम्पल से समझेंगे। सरल भाषा में a list of organism showing who eats whom, सबसे सिंपल डेफिनेशन, जिन बच्चों को लर्न नहीं होती मैं उनको ये डेफिनेशन लिखवा देता हूँ। सरल भाषा में कौन किसको खा रहा है, एक ऑर्गेनिज्म की चेन है, a chain of organism which shows who eats whom, a list of organism showing who eats whom is known as food chain. तो फूड चेन एक ऑर्गेनिज्म की लिस्ट है, लंबी सूची है जिसमें कौन किसको खा रहा है ये दर्शाती है फूड चेन। तो चलिए प्यारे बच्चों अब कुछ एग्जाम्पल से अपन इसको बारीकी से समझेंगे। देखिए बहुत क्यूट से मैंने एग्जाम्पल ली, क्योंकि मेरे प्यारे बच्चे जो मुझे देख रहे हैं वो भी दिल से भी बहुत क्यूट हैं प्यारे बच्चे। तो उन्हीं क्यूट क्यूट प्यारे बच्चों के लिए और क्यूट चिंटू के लिए मैंने क्यूट सी इमेज निकाली है। तो आमतौर पे जो फूड चेन होती है उसमें तीन होंगे या फिर चार होंगे, इससे ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं इसके अंदर ऑर्गेनिज्म। तीन या हद से हद चार, पाँच या छः आपको, छः तो कभी नहीं दे, हो सकता पाँच भी गलती से देखने को मिल जाए, लेकिन छः सात आठ आपको देखने को नहीं मिलेंगे। एक फूड चेन में तीन से चार ऑर्गेनिज्म ही आपको देख के मिलेंगे। ये मैं आगे समझाऊंगा ऐसा क्यों होता है और ऐसा क्यों पॉसिबल नहीं है कि पाँच छः सात आठ ऑर्गेनिज्म लिंक हो जाएं। ये अपन आगे पढ़ेंगे आने वाले लेक्चर्स में, जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा लिंडमैन लॉ, जिसने टेन परसेंट लॉ बनाया था। एक साइंटिस्ट है, इसका नाम था लिंडमैन। तो उन्होंने टेन परसेंट लॉ के थ्रू बताया था कि क्यों फूड चेन में तीन चार या बहुत सारे ऑर्गेनिज्म लिंक नहीं हो सकते। तो वो अपन नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे उस टेन परसेंट लॉ को, जो कि अपन को बताएगा कि भैया यार मल्टीपल लिंक क्यों अवेलेबल नहीं है। तो अभी इतना ध्यान रखिए, तीन या हद से चार यही ऑर्गेनिज्म आपको फूड चेन के अंदर लिंक्ड दिखाई देंगे, इससे ज़्यादा पॉसिबल नहीं है। कोई पूछे अभी क्यों पॉसिबल नहीं तो बोले ना according to ten percent law, according to ten percent law given by Lindeman, जो लिंडमैन ने जो टेन परसेंट लॉ दिया था इसके अनुसार जो फूड चेन्स होती हैं उसमें मैक्स टू मैक्स चार हो जाएगा, फिर कुछ एक स्पेशल केसेस में पाँच हो जाएगा, उससे ज़्यादा पॉसिबल नहीं है। अभी कोई पूछे तो इतना बताना, आगे लेक्चर में समझेंगे ऐसा क्यों होता है। तो अगर मैं इस फूड चेन की बात करूँ तो यहाँ पे क्या है, कॉर्न है, यानी कॉर्न क्या हो गया बच्चों, यहाँ पर कॉर्न हो गया प्रोड्यूसर, ठीक है। अब ये यहाँ पर क्या है, रैट है, रैट यहाँ पर हो गया प्राइमरी कंज्यूमर या बोल दो कंज्यूमर, और ये क्या है, आउल, ये भी क्या है, कंज्यूमर है। हम्म, ये है कंज्यूमर वन, ये हो जाएगा कंज्यूमर टू। देखिए अब मैंने बताया फूड चेन क्या होती है, फ्लो ऑफ एनर्जी यहाँ पर होता है, it's a flow of energy और यूनिडायरेक्शनल होती है, एनर्जी का फ्लो होता है और यूनिडायरेक्शनल होती है। तो अब कॉर्न जो है उसको खाया, भुट्टे को खाया चूहे ने, तो यानी जो एनर्जी गई वो गई भुट्टे से चूहे के पास, फिर चूहे को खाया उल्लू ने, तो एनर्जी गई चूहे से उल्लू के पास। तो एनर्जी का जो मूवमेंट हो रहा है वो मैं मान के चलो लेफ्ट से राइट में हो रहा है, यानी प्रोड्यूसर से चल रहा है और आगे तक बढ़ रहा है, कभी भी उल्टा नहीं चलेगा। क्या उल्लू को चूहा खाएगा? अगर स्पेशल केस में खा भी लेगा, क्या चूहे को ये भुट्टा खाएगा क्या? नहीं खा सकता ना, इसलिए फ्लो ऑफ एनर्जी हमेशा यूनिडायरेक्शनल ही होता है फूड चेन के अंदर, हमेशा प्रोड्यूसर से चालू होता है आगे तक बढ़ता है, उल्टा नहीं होगा। ये बात आपको ध्यान, ध्यान में रखनी है। तो ये थ्री लिंक्ड फूड चेन, अगर मैं आगे बात करता हूँ तो ये क्या कैरेट, ये हो गया साहब यहाँ पर रैबिट, ये यहाँ पर मुझे फॉक्स दिख रही है, ठीक है, वुल्फ भी हो सकता है, और ये यहाँ पे लायन। तो ये four linked food, food chain, इसमें चार ऑर्गेनिज्म लिंक्ड हैं। यहाँ पर अपन, अ, प्लांट को भी इंक्लूड कर रहे हैं। तो देखिए इस केस में भी जो फूड चेन स्टार्ट हुई वो एक प्रोड्यूसर से ही स्टार्ट हुई है। तो जो कैरेट है ये एक प्रोड्यूसर है। अब कैरेट को खाया रैबिट ने, तो यानी एनर्जी किसके पास गई, कैरेट से रैबिट के पास गई और कभी रैबिट को कैरेट नहीं खाएगी तो उल्टा नहीं चलेगा। फिर रैबिट को खाया इस फॉक्स ने तो एनर्जी कहाँ से गई, रैबिट से फॉक्स के पास गई। फॉक्स को कभी भी रैबिट नहीं खाएगा तो उल्टा नहीं चलेगा। फिर इस फॉक्स को खाया लायन तो एनर्जी गई फॉक्स से लायन के पास। लायन को कभी भी फॉक्स नहीं खाएगी। तो आमतौर पे जो फ्लो ऑफ एनर्जी होता है वो हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है, उल्टा कभी भी नहीं चलेगा। और जो फूड चेन स्टार्ट होती है वो होती है आपकी प्रोड्यूसर से। मतलब जो एनर्जी इसमें है वो एनर्जी को जब चूहा, चूहा जब इसको खाएगा तो एनर्जी चूहे में जाएगी, चूहे को उल्लू खाएगा तो एनर्जी उल्लू में जाएगी। So the list of organism which shows who eats whom, एक ऑर्गेनिज्म की लिस्ट जो बता रही कौन किसको खा रहा है उसको बोलते हैं अपन food chain. And in food chain it is always unidirectional flow of energy and it generally starts with a producer. And in food chain max to max 3 और 4 ऑर्गेनिजम्स आर लिंक्ड। अच्छा, एक बात मैं और आपको बता दूं बच्चों, यहाँ पे जो ऑर्गेनिज्म होते हैं इन्हें आप ट्रॉफिक लेवल भी बोल सकते हो। जैसे उल्लू जो है वो एक ट्रॉफिक लेवल हो जाएगा, ठीक है। ये आपका जो कौन है ट्रॉफिक लेवल 1, रेड ट्रॉफिक लेवल 2 और उल्लू trophic level 3। Carrot trophic level 1, rabbit trophic level 2, fox trophic level 3, lion trophic level 4। तो हर एक ऑर्गेनिज्म को, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म को अपन ट्रॉफिक लेवल बोलते हैं। जैसे लायन जो हो गया, मैं लिख देता हूँ ट्रॉफिक लेवल 4, जिस नंबर पे वो आएगा तो वो इसका ट्रॉफिक लेवल कहलाएगा। ठीक है बच्चों, कैरेट हो गया ट्रॉफिक लेवल 1 क्योंकि फर्स्ट नंबर पे आ रहा है, रैबिट हो गया ट्रॉफिक लेवल 2 क्योंकि सेकंड नंबर पे आ रहा है, फॉक्स हो गया ट्रॉफिक लेवल 3 क्योंकि थर्ड नंबर पे आ रही है, लायन आ जाएगा ट्रॉफिक लेवल 4 क्योंकि फोर्थ नंबर पे ये आ रहा है। तो इसलिए ऐसा भी बोल सकते हो फूड चेन के अंदर मैक्स टू मैक्स 3 या फिर 4 ट्रॉफिक लेवल ही हो सकते हैं, उससे ज़्यादा पॉसिबल नहीं है। अभी पूछेगा क्यों कोई भी, तो चिंटू बेटा क्या बताएगा, चिंटू बोला सर हम बोल देंगे कि 10% लॉ जो कि लिंडमैन ने दिया था उनके अकॉर्डिंगली कभी भी फूड चेन के अंदर 3 या 4 से ज़्यादा नहीं हो सकते। एक आध कोई स्पेशल केस आ जाए जिसमें 5 हो सकते, उससे ज़्यादा पॉसिबल नहीं है according to 10% law given by Lindeman. तो इस 10% लॉ को बच्चों अपन आगे डिस्कस करेंगे डिटेल में क्या होता है क्या नहीं होता। चलिए अब बात करते हैं अपन फूड वेब की। यहाँ पे फूड वेब क्या होता है, द इंटरकनेक्टेड फूड चेन। भाई एक फूड चेन तो होती है, चलो, चलो मैं आपको आगे दिखाता हूँ। ये एक फूड चेन देखिए, एक जंगल है, इसको मैं मान लेता हूँ इट इज अ फॉरेस्ट। तो किसी जंगल में कोई एक फूड चेन तो चलेगी नहीं, बहुत सारी फूड चेन चलेंगी और वो आपस में इंटरकनेक्टेड होंगी। इंटरकनेक्टेड का मतलब है कि आपस में जो फूड रिसोर्सेज हैं वो शेयर हो रहे होंगे। अब जैसे मैं ये फूड चेन की बात करूँ, चूहे को खाया बिल्ली ने, बिल्ली को खाया शेर ने, चूहे को खाया बिल्ली ने और रैबिट को भी खाया बिल्ली ने। देखिए बिल्ली जो है फूड सोर्स को शेयर कर रही है, ये जो बिल्ली है ये चूहे को भी खा रही है और रैबिट को भी खा रही है। अब ये चूहा अलग फूड चेन का पार्ट है, रैबिट अलग फूड चेन का पार्ट है। तो जो फॉरेस्ट होते हैं उनमें कई सारे फूड चेन होते हैं और आपस में लिंक होती हैं। लिंक का मतलब एक कॉमन फूड को एक से ज़्यादा ऑर्गेनिज्म भी खा सकते हैं। देखिए अब ये रैट की फूड चेन ये चल रही है, देखो अगर मैं इसको मैं अलग कलर से लूँ तो आपको समझ में आएगी बात। जैसे मैंने ले लिया, अ, ग्रीन कलर। तो रैट की जो फूड चेन है कुछ इस तरीके से चल रही है। चूहे को खाया बिल्ली ने, बिल्ली को खाया शेर ने, एक फूड चेन तो ये हो गई। अब मैं दूसरा कलर लेता हूँ बच्चों यहाँ पे आपको समझाने के लिए। अब मैं ले लेता हूँ ऑरेंज कलर। चलो अब ये टमाटो प्लांट है, टमाटो प्लांट को रैबिट ने खाया, रैबिट को बिल्ली ने खाया, ठीक है, और इस बिल्ली को शेर ने खा लिया। तो आप देख लो एक और फूड चेन चल गई। पहली फूड चेन चूहे से चालू हो रही है, दूसरी फूड चेन टमाटर से चालू हो रही है, लेकिन यहाँ पे आके कॉमन मिल गई, यानी वाइल्ड कैट के पास बेनिफिट हो रहा है दो फूड चेन का। तो फूड वेब क्या होता है, बहुत सारी फूड चेन जो कि आपस में इंटरकनेक्टेड होती हैं और फूड रिसोर्सेज को शेयर कर रही होती हैं, उसको फूड वेब यहाँ पर बोला जाता है। तो चलिए समझते हैं अपन। The interconnected food chain operating in an ecosystem, जिसे कि एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश हो जाती है अलग-अलग स्पीशीज के बीच में, उसे बोलते हैं अपन food web. So the interconnected food chain operating in an ecosystem, ecosystem बच्चों आपको पता है बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट मिलकर एक इकोसिस्टम को बनाते हैं। बायोटिक यानी लिविंग, एबायोटिक यानी नॉन लिविंग, तो दोनों मिलकर एक इकोसिस्टम को बनाते हैं, उसको अपन बोलते हैं, इसको बोलते हैं इकोसिस्टम। इकोसिस्टम में लिविंग थिंग्स होंगे जिनको बायोटिक बोलेंगे, नॉन लिविंग होंगे जिनको एबायोटिक बोलेंगे, तो दोनों ही मिलकर इकोसिस्टम बनाते हैं। और इकोसिस्टम सेल्फ सस्टेनिंग होता है। सेल्फ सस्टेनिंग यानी अपने आप चलता है, बस एक सनलाइट का इनपुट उसको चाहिए होता है। ये बात अपन डिस्कस कर चुके हैं पुरानी वाली स्लाइड्स में। तो इंटरकनेक्टेड फूड चेन जो होती है किसी भी इकोसिस्टम में, वो फूड चेन क्या करती है, आपस में नेटवर्क बनाती हैं और अलग-अलग स्पीशी के बीच में एक लिंक बनाती है। जैसे रैबिट वाइल्ड कैट से लिंक हो रहा है, रैट वाइल्ड कैट से लिंक हो रहा है, तो कहीं ना कहीं आपस में कनेक्शन बन गए, इसी को बोलते हैं फूड वेब। यानी फूड चेन का गुच्छा, फूड चेन का वो जाल जो आपस में कनेक्ट हो रहा है और नहीं भी हो रहा है, मतलब वैसे हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, लेकिन आमतौर पर कनेक्शन देखे जाते हैं। अब जैसे मैं इधर बात करूं, देखिए अब ये वाला जो फूड चेन है इसको अलग कलर से मैं लेता हूं तो आप समझ जाओगे ये कनेक्टेड नहीं है। देखिए ग्रीन कलर लेता हूं मैं, लाइट ग्रीन। अब देखो टमाटर का प्लांट है, गोट, गोट से सीधा लायन, तो ये अलग चल रही है थोड़ी सी, ठीक है। और देखिए आप आमतौर पे सब घूम फिर के शेर के पास ही आ रहे हैं, तो ये एक तीसरी फूड चेन है जो अलग चल रही है लेकिन शेर पे क्या कनेक्ट हो रही है। तो ऐसे कई सारी फूड चेन होती है जो कनेक्ट हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं मोस्ट ऑफ द केसेस में वो कनेक्टेड मिलेंगे आपको और इनके पूरे गुच्छे को फूड वेब बोला जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। So the network of large number of food chains, network of large number of food chain existing in an ecosystem is called as food web.
मतलब जब बहुत सारी फूड चेन होती हैं किसी भी सिस्टम के अंदर जो कि आपस में इंटरकनेक्टेड होती हैं, देखिए अगर इंटरकनेक्टेड नहीं होंगे तो फूड वेब होने का कोई बेनिफिट मिलेगा ही नहीं। भाई बेनिफिट क्या होता है भाई, अगर एक सोर्स खाने का खत्म हो गया है तो दूसरा सोर्स अपने पास होल टाइम अवेलेबल रहेगा। अब बिल्ली की मैं बात करूँ, अब बिल्ली के पास चूहा नहीं है खाने को तो बिल्ली रैबिट को खा सकती है। शेर के पास बिल्ली नहीं खाने को तो शेर फॉक्स को भी खा सकता है, शेर गोट को भी खा सकता है। तो जितनी इंटरकनेक्शन होंगे, जितनी ज़्यादा फूड चेन होंगी, उतना ही स्टेबल इकोसिस्टम होगा, ऐसा आप कह सकते हो। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, the more complex, the more complex the food web is, the more stable, या बोल दो the more better will be that ecosystem. देखिए जितनी ज़्यादा फूड चेन होंगी उतने ज़्यादा इंटरकनेक्शंस होंगे, और जितने ज़्यादा इंटरकनेक्शंस होंगे उतने ऑल्टरनेट फूड जो होगा अवेलेबल होगा खाने के लिए। तो कहीं ना कहीं जो इकोसिस्टम है वो बेटर होगा जिसमें जो फूड वेब कम कॉम्प्लेक्स होगा। अरे बच्चों बात समझ में, तो इसी को बोला जाता है फूड वेब। तो जितना कॉम्प्लेक्स फूड वेब होगा इकोसिस्टम को उतना ही अच्छा बताया यहाँ पर जाएगा। तो प्यारे बच्चों आज का ये लेक्चर अगर आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाले लेक्चर्स मिस ना हो आपसे तो उसके लिए इस बेल आइकन को भी दबा, दबा दीजिए। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। Take care and bye bye.